आज की जो रेसिपी है ना, वो दुनिया की सबसे ताकतवर सब्जियों में से एक है। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, बच्चे हों या बड़े हों, सभी इसको बहुत ही प्यार से खाएँगे, क्योंकि ये कड़वा भी नहीं होता है, कोई इसमें प्रॉब्लम भी आपको नहीं करेगा और इसका टेस्ट बहुत शानदार होता है। तो चलिए देख लेते हैं कि हमने इसे कैसे बनाया है। सबका तरीका अपना अलग अलग ही होता है ना। तो यहाँ पर हमने kakora, कंटोला, खखेसा, खेकसा या फिर मीठा करेला, बहुत सारे नाम होते हैं इसके। कई कई सब्जियाँ ऐसी होती हैं ना जिसके इतने सारे नाम होते हैं ना कि क्या ही बताएँ, हर जगह का अलग अलग ही होता है। वैसे हमारे यूपी में इसको कंटोला भी बोलते हैं, kakora भी बोलते हैं और इसको खेकसा भी बोलते हैं और सबसे ज़्यादा तो मीठा करेला। आप लोग क्या बोलते हैं, कोई और नाम होगा तो बताइएगा, जितना मुझे पता था मैंने आपको बता ही दिया है। तो देखिए अब इसके ऊपर की लेयर जो कांटेदार होती है ना, इसमें काफ़ी सारी धूल मिट्टी होती है जिसे काफ़ी अच्छे से बारीक से साफ़ करना होता है, जिससे कि आपको खाने के बाद कोई प्रॉब्लम ना हो। तो इसके लिए आप चाहें तो पानी में आधे घंटे के लिए इसको भिगा कर रख दें, काफ़ी बढ़िया से ऊपर की लेयर फूल जाती है, उसके बाद आप इसको कट कर सकते हैं। तो मैंने इसको साफ़ कर लिया है, तीन मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं, उन्हें भी साफ़ करके छील लिया है, उसका छिलका हटा लिया है, कच्चे आलू हैं ये। तो आज हम आलू इसमें डालकर बनाने वाले हैं, आप चाहें तो बिना आलू के भी इसको बना सकते हैं। तो चलिए अब इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। बाकी आप चाहें तो आप इसको गोल जैसे करेले कट करते हैं ना गोल, आप उस तरह भी कट कर सकते हैं। मैंने इसकी एक रेसिपी और शेयर करी हुई है, तो उसमें गोल ही कट किया है। तो देख सकते हैं इस तरीके से मैंने इसके टुकड़े रखे हैं और जो उसका बीज वाला पोर्शन है ना, अगर थोड़ा सा हार्ड लगे तो इसको कट करके हटा दीजिएगा। और यहाँ पर जो आलू थे उसको भी मैंने लंबे ही टुकड़ों में कट कर लिया है, इसको साफ़ कर लिया है सारी चीज़ों को। अब हम लेते हैं एक पैन या कढ़ाई और इसमें डालते हैं दो से तीन चम्मच सरसों का तेल। बहुत ज़्यादा तेल की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है इसमें। और बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड करेंगे थोड़ी सी ज़्यादा ही क्वांटिटी में, क्योंकि लहसुन का जो फ्लेवर है, इसका जो अरोमा है ना, वो बहुत ही मस्त लगता है इस रेसिपी में। तो हल्का सा इसे तेल में भून लेते हैं लहसुन को। फिर हम इसमें ऐड करेंगे मेथी दाना। जी हाँ, हमारे यहाँ इसमें मेथी ऐड की जाती है, जो कि मैंने आधी छोटी चम्मच डाला है। आप इसमें मेथी को स्किप करके जीरा भी डाल सकते हैं। हमारे यहाँ क्या है ना, जैसे भुंजिया कोई सब्जी होती है ड्राई वाली ना, उसमें ज़्यादातर मेथी इस्तेमाल की जाती है। बाकी आपको नहीं पसंद है तो आप मेथी को स्किप कीजिएगा, जीरा डाल दीजिएगा उसकी जगह। फिर इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, कटी हुई हरी मिर्ची डाल देते हैं। हरी मिर्ची भी आप चाहें तो पहले डाल दें, बट आप अगर मेरी रेसिपी स्टार्टिंग से देख रहे होंगे ना, तो मुझे हर हरी मिर्ची जो है मैं थोड़ा सा बीच में ही ऐड करती हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा जली वाली हरी मिर्ची मुझे बिल्कुल नहीं पसंद। थोड़ी सी सॉफ्ट रहती है तो अच्छी लगती है। अब सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। इसमें हमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है और इसे हम ढक देंगे सात से आठ मिनट के लिए। बीच बीच में आप इसको चेक भी कर सकते हैं। और ये लीजिए, सात मिनट हो चुके हैं और इसको वापस से एक बार चेक करेंगे। देख सकते हैं ना क्या मस्त ये क्रिस्पी होना स्टार्ट हुई है, बट अभी पूरी तरीके से कुक नहीं हुई है। अब हम इसमें डालेंगे नमक। अगर आप नमक पहले डाल देते हैं ना तो ये थोड़ा सा क्रिस्पी कम बनता है, क्योंकि काफ़ी ये सॉगी हो जाता है ना, सॉफ्ट पड़ जाते हैं ये। फिर इसमें थोड़ी सी ऐड करेंगे धनिया पाउडर आधी चम्मच के जितना। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देते हैं।
और अब इसको हम मिक्स कर लेंगे और फिर से इसको दो से तीन मिनट के लिए ढक देंगे क्योंकि थोड़ी सी कसर अभी रह गई है ना। और अब इसको हम ढकेंगे और अब जब तक ये क्रिस्पी नहीं हो जाता है ना तो बीच बीच में आप इसको चेक भी करते रहें क्योंकि हमने पानी भी नहीं डाला है और तेल भी ज़्यादा नहीं इस्तेमाल किया है। तो ये लीजिए, देख सकते हैं ना क्या मस्त इसका कलर आ चुका है। बिल्कुल कुरकुरी सी हमारी ये जो सब्ज़ी है वो बन चुकी है और सच में ये बच्चों के लिए भी बहुत हेल्दी है और काफ़ी ज़्यादा टेस्टी भी होती है ये। और हेल्दी तो कितना है आप गूगल करके चाहें तो देख सकते हैं। तो देख सकते हैं ना, पैन में बिल्कुल भी चिपकी नहीं है, ऐसा नहीं है कि पूरी कढ़ाई में चिपक गई है, एकदम मैश हो गई है, बिल्कुल ऐसा नहीं है। और इसका जो टेस्ट है थोड़ा सा उसको और बैलेंस करने के लिए, रिच फ्लेवर लाने के लिए मैंने ऐड किया है एक पैकेट मैगी मसाले का। जी हाँ, मैगी मसाला डालने के बाद बस केवल एक मिनट के लिए ढककर पकाएंगे और बस गैस को बंद कीजिए, धनिया की पत्ती डालिए और फाइनली हमारी ये बहुत ही कुरकुरी क्रिस्पी सी जो सब्जी है ना, आलू और kakora या फिर कंटोला की, मस्त एकदम बनकर तैयार हो चुकी है। आप इसको दाल चावल के साथ खाइए, रोटी पराठे के साथ खाइए, बहुत ही गजब की लगती है। बच्चे हों या बड़े हों सभी को बहुत अच्छी लगेगी। और अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्ची को आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। और अगर आप लहसुन प्याज नहीं खाते हैं तो लहसुन को भी स्किप कर दीजिएगा, उसकी जगह थोड़ी सी आप हींग ऐड कर दीजिएगा तो फ्लेवर काफ़ी बढ़िया आ जाएगा। तो अब इसकी हम प्लेटिंग कर लेते हैं। देख सकते हैं ना क्या मस्त एकदम कुरकुरी लग रही है, सच में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बहुत ज़्यादा कोई मसाले नहीं है, कोई ताम झाम नहीं है, बहुत ही सिंपल क्विक रेसिपी है। तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। तो अगर ट्राई करने के बाद आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलते हैं नए वीडियो में।